चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं चट्टान के बारे में। चट्टान को इंग्लिश में बोला जाता है Rocks, ठीक है। अब यहाँ देखिए हम जो है World Geography के अंतर्गत ये टॉपिक कवर कर रहे हैं और चट्टान की अगर बात करें तो जो पृथ्वी है, ठीक है, पृथ्वी हमारी अर्थ, पृथ्वी की ठोस परत को स्थल मंडल यहाँ पे कहा जाता है, जो हमने ऊपर देखे थे, ठीक है। उसके बाद जो लगभग अगर बात करें तो 100 किलोमीटर मोटी है और पृथ्वी को बनाने में पंचानवे प्रतिशत योगदान चट्टानों का ही देखने को मिलता है। चट्टानें तीन प्रकार की होती है जिनके बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं और ये चट्टानें मुख्य रूप से खनिज पदार्थ में, खनिज पदार्थों से बनी होती है। इसके अलावा भूपटल के वे सभी पदार्थ जो खनिज नहीं है चट्टान कहलाती है और ये ग्रेनाइट के समान कठोर हो सकती हैं और मिट्टी जैसी जो मुलायम भी हो सकती है। सामान्यतः वनस्पति एवं जैविक पदार्थों को चट्टानों से अलग माना जाता है। इसके अलावा हम बात करते हैं विस्तार से चट्टानों के बारे में। देखिए चट्टान की अगर यहाँ पे बात करें हम तो जो आग्नेय चट्टान होती है, जैसे मैंने बताया तीन प्रकार की चट्टान होती है, आग्नेय चट्टान होती है, अवसादी होती है और कायांतरित होती है। तो आग्नेय चट्टान जो होती है सबसे प्रारंभिक चट्टान इनको बोला जाता है। प्रारंभिक चट्टान से मतलब जिनका जो निर्माण है या तो लावा के कारण हुआ है, यानी कि ज्वालामुखी फटने के कारण जो लावा निकला उसके ठंडा होने के कारण हुआ है। उसके बाद इनके मतलब आग्नेय चट्टान से फिर जाकर जो है क्या बनती है, अवसादी चट्टानों का निर्माण होता है, यानी कि परतदार चट्टानें जिन्हें बोला जाता है। उसके बाद आगे जाकर देखें तो कायांतरित चट्टानें। तो ये जो चक्र है धीरे धीरे चलते रहता है, यानी कि चट्टान का जो चक्र है वो क्रमशः यहाँ पे बदलते रहता है। तो आग्नेय चट्टान को प्रारंभिक चट्टानें अथवा मूल चट्टानों भी कहा, चट्टाने के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि इसकी रचना सबसे पहले हुई है। और ये जो चट्टानें हैं गर्म लावा के पिघलने यानी कि मेगमा या लावा के ठंडा होने से बने होती है, लेकिन भूपटल की सभी आग्नेय चट्टानें एक जैसी नहीं हो सकती, ठीक है। आग्नेय चट्टानें कठोर होती है, रवेदार तथा परत परतहीन होती है, क्योंकि बहुत अधिक गर्म होने के कारण इनमें परत नहीं बन पाती और गर्म होने के कारण जो है इसके अंतर्गत जीवाश्म भी नहीं पाई जाती, ठीक है। भूपृष्ठ के जिन चट्टानों में व्यवस्थित परतें होती है उन्हें अवसादी या परतदार चट्टानें कहा जाता है, जिनका निर्माण आग्नेय चट्टानों के पश्चात होता है। इनका निर्माण अपरदन के तत्व जो होते हैं उसके जैसे नदियों आदि के द्वारा बहाकर लाए गए जो पदार्थ है, हवा है, इनके कारण जमाव के कारण होता है। अवसादी चट्टान अवसादों के जमाव से बनती है, इसलिए इन चट्टानों में परतें पाई जाती है और इन्हें परतदार चट्टानें भी कहा जाता है। इसके अलावा जो बालू का पत्थर होता है, चीका मिट्टी, चूने का पत्थर, कोयला, सेल, खड़िया, जो नमक होता है, ये जो चट्टानों का निर्माण पृथ्वी के अंदर अवसादों के निक्षेप से होता है। इसके साथ ही हम देखें तो गर्म एवं शुष्क प्रदेशों में जो वायु है उसके द्वारा भी अवसादी चट्टानों का निर्माण होता है। लोएस इसका एक महत्वपूर्ण उदाहरण माना जाता है। इसके साथ ही अगर देखें तो अवसादी चट्टान जो होती है और आग्नेय चट्टान जो रूप बदलकर कायांतरित चट्टानों के रूप में बदल जाती है, यानी कि तीसरे नंबर की जो चट्टान होती है कायांतरित चट्टान इनको बोला जाता है। कभी-कभी रूपांतरित चट्टानों का भी रूपांतरण हो जाता है, यानी कि कायांतरित के बाद भी और रूपांतरण हो जाता है, इसके इसके बारे में हम देख सकते हैं। और अधिकांश जो चट्टानें होती हैं उनका रूपांतरण दबाव एवं ताप के कारण ही होता है, लेकिन इस प्रक्रिया में अन्य तत्वों का भी प्रभाव देखा गया है, जैसे कि रासायनिक प्रक्रिया, घर्षण आदि यहाँ पे देखने को मिलता है।
अब यहाँ देखिए शैलों का वर्गीकरण हमको देख सकते हैं हम तीन प्रकार से, यानी शैल चट्टानें जो होती है तीन प्रकार से बांटी गई है। तो तीन कौन कौन सी, एक तो आग्नेय चट्टान होती है, एक परतदार चट्टान होती है और एक कायंत्रित चट्टान होती है। तो आग्नेय चट्टान की अगर बात करें तो निर्माण स्थल के अनुसार ये जो है दो भागों में बांटी गई है, कौन सी, एक आंतरिक चट्टान होती है और एक बाहरी चट्टान। और आंतरिक में आपको पातालीय चट्टान देखने को मिलेगी और अधि पातालीय चट्टान देखने को मिलेगी। फिर साथ ही अगर देखें तो ये रासायनिक संरचना के अनुसार यहाँ चार भागों में बांटी गई है। ये देखिए अम्लीय जो आग्नेय चट्टान होती है, मध्यवर्ती होती है, अल्ट्रापैथिक होती है और बेसिक यानी जिसे पैथिक बोला जाता है। फिर बात करते हैं हम, देखिए यहाँ पे जो है परतदार चट्टान। परतदार चट्टान आपको देखेंगे प्रयुक्त अवसाद के अनुसार यहाँ पे चार भागों में बांटी गई है। एक तो चट्टान चूर्ण निर्मित होता है, साथ ही हम देखें तो जैविक तत्व निर्मित होता है, रासायनिक तत्व निर्मित होता है। फिर दूसरा जो प्रकार है निर्माण में प्रयुक्त जो साधन है उसके अनुसार जलज शैल होती है, वायु वायुड़ शैल यानी जल के द्वारा निर्मित शैल, वायु के द्वारा और हिमानी के द्वारा निर्मित शैल होती है। फिर लास्ट नंबर अगर देखें तो कायंत्रित चट्टान, जिसमें देखें तो मौलिक शैलों के आधार पर आग्नेय शैल निर्मित चट्टान होती है, परतदार शैल निर्मित चट्टान होती है और पुनः कायंत्रित यानी कि आग्नेय शैल से जो चट्टान बनती है वो एक प्रकार की कायंत्रित चट्टान और परतदार से भी बनती है, यानी अवसादित चट्टानों से बनती है कायंत्रित चट्टान, और कायंत्रित से भी पुनः कायंत्रित बन जाती है उसको कायंत्रित चट्टान बोलते हैं। तो ये कुछ वर्गीकरण था किसका, शैलों का, और जिसके बारे में हमने देखे। अब बात कर लेते हैं हम इसके इससे संबंधित जो क्वेश्चन है उसके बारे में, ठीक है। तो देखिए ये जो प्रश्न है यहाँ पे कुछ मॉडल प्रश्न आपको देखने मिलेंगे और कुछ पिछले वर्ष में विभिन्न परीक्षाओं यानी कि स्टेट पीसीएस अन्य जो भारत के अंतर्गत है और जो यूपीएससी है उसके अंतर्गत पूछे गए जो प्रश्न है उनसे संबंधित यहाँ पे विश्लेषण देखने को मिलेगा। तो पहला क्वेश्चन क्या देखने को मिला है, शैल या जो चट्टान होती है उसके संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना और सही कथन यहाँ पे बताना है। तो देखिए शैलों में खनिज घटकों का कोई निश्चित संगठन नहीं होता, तो ये गलत है क्योंकि यहाँ पे निश्चित संगठन होता है। इसके अलावा शैल खड़ी कठोर चट्टान का उदाहरण ये गलत है। तो यहाँ देखिए दोनों ही ऑप्शन हमारे गलत है, यानी कि ना तो एक ना तो दो है। तो इसके बारे में यहाँ देखिए पहला कथन जो था जिसमें संगठन नहीं होता, तो देखो निश्चित संगठन खनिजों का जो है कोई निश्चित संगठन नहीं होता है, यहाँ देख सकते हैं। और किसी देखिए यहाँ देखिए यहाँ पे शैलों में खनिज घटकों का कोई निश्चित संगठन होता है, तो ये नहीं होता है, मतलब निश्चित एक प्रकार से नहीं होता, हमने उल्टा देखे थे। तो यहाँ देखिए निश्चित नहीं होता है, इसके कारण वो कथन जो है गलत हो गया। और दूसरा कथन क्या बोला था, चट्टान कठोर या नरम विभिन्न रंगों में हो सकती है और शैल खड़ी नरम तथा ग्रेनाइट कठोर चट्टान का उदाहरण मानी जाती है। नेक्स्ट जो है निम्न में से आग्नेय चट्टान के संबंध में असत्य कथन यहाँ बताइए। तो देखिए आग्नेय चट्टान के संबंध में आग्नेय चट्टान जो है चट्टानें कठोर होती है, बिल्कुल सही है। चट्टानें मतलब इनमें से किसी भी प्रकार के जीवाश्म नहीं पाई जाती, ये भी बिल्कुल सही है। और ये चट्टानें आर्थिक रूप से उपयोगी मानी जाती है, बिल्कुल सही है। तो असत्य कथन कोई है क्या? नहीं है। तो असत्य कथन कोई नहीं है, यानी कि इनमें से कोई नहीं इसका राइट आंसर होगा। और ये विशेषताएं भी देख लीजिए आग्नेय चट्टान की। आग्नेय चट्टान की विशेषता देखिए गर्म पदार्थ से बनती है, ठीक है, अत्यधिक कठोर होती है, रब रवेदार परतहीन होती है, जीवाश्म नहीं पाई जाती हैं, ठीक है। इसके अलावा जैविक अवशेष ये नहीं मिलते, रंध्र या छिद्रयुक्त नहीं होती है।
निम्न कथनों पर यहाँ पे विचार करना है और ये देखिए जो कि आग्नेय चट्टान के बारे में पूछा है और सत्य कथन यहाँ पे बताना है। तो आग्नेय चट्टान को प्रारंभिक चट्टान कहा जाता है, बिल्कुल सही। प्राथमिक सेलों में सोना तथा प्लेटिनम आदि का सर्वथा अभाव होता है, तो ये गलत है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे पहला ऑप्शन बस सही है, यानी कि केवल एक है। और इसके बारे में अगर देखें तो देखिए जो प्राथमिक सेलें है उसमें लोहा, निकल, तांबा, सीसा, जस्ता, क्रोमाइट, मैग्नीज, सोना और प्लेटिनम आदि यहाँ पे पाए जाते हैं और मतलब आर्थिक रूप से काफ़ी उपयोगी होती है जो प्राथमिक चट्टानें यानी कि आग्नेय चट्टानें, ठीक है। और इनका निर्माण ज्वालामुखी के कारण होता है। इग्नियस इनको बोला जाता है, मतलब इंग्लिश में अगर बात करें तो। फिर नेक्स्ट जो है निम्न कथनों पर यहाँ पे विचार करना है और सत्य कथन के बारे में यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो यहाँ हम देख सकते हैं जो पहला ऑप्शन है ग्रेनाइट जो पातालीय अंतर्भेदी चट्टान का उदाहरण है, तो बिल्कुल सही है ये, ठीक है। मध्यवर्ती अंतर्भेदी चट्टानें भूपटल में अधिक गहराई पर पाई जाती है, तो मध्यवर्ती यहाँ पर अधिक गहराई पर नहीं पाई जाती, तो ऑप्शन ये गलत हो जाएगा। तो हमारा एक बस यहाँ सही होगा, यानी कि केवल एक यहाँ पे ए नंबर का आंसर सही होगा। और यहाँ देखिए जो मध्य मध्यवर्ती अंतर्भेदी चट्टानें भूपटल में अपेक्षाकृत बहुत कम गहराई पर पाई जाती है, यानी कि अधिक गहराई पर नहीं पाई जाती, और इनका निर्माण मेघमा के कम गहराई पर ठंडे हो जाने के कारण होता है। मध्यवर्ती जो चट्टानें होती है भूपटल में स्थित विभिन्न जो दरार होती है, खाली स्थान उसमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। तो देखिए पहला ऑप्शन क्या दिया है, अंतर्भेदी आग्नेय चट्टानें के ठंडे होने में अपेक्षाकृत अधिक समय लगता है, बिल्कुल सही, क्योंकि अंदर होती है, ठीक है, बहुत। बाहर आग्नेय चट्टान लावा के बहुत जल्दी ठंडे होने से बनती है, बिल्कुल सही है। अंतर्भेदी आग्नेय चट्टान के रवे जो होते हैं बड़े आकार के होते हैं, बिल्कुल सही है, क्योंकि अंदर ठंडा होने के कारण रवे बड़े होते हैं। और बेसाल्ट अंतर्भेदी आग्नेय चट्टान का उदाहरण है, तो ये यहाँ पे जो है असत्य माना जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए जो बेसाल्ट है, देखिए यहाँ धरातल के नीचे निर्मित जो चट्टान उनको अंतर्भेदी आग्नेय चट्टान कहा जाता है। और पृथ्वी के आंतरिक भाग में सभी पदार्थ अत्यंत गर्म एवं पिघली अवस्था में होते हैं, इन्हें मेघमा कहा जाता है। जब कभी यह अत्यंत गर्म एवं पिघला पदार्थ अर्थात मेघमा भूपटल की सतह पर गतिशील होता है उसकी ओर, तो तब इस मेघमा का कुछ भाग भूपटल में स्थित जो दरार उसके बीच में ठंडा होकर एकत्रित हो जाता है और धरातल के नीचे इस प्रकार से बनने वाली चट्टान को अंतर्भेदी आग्नेय चट्टान कहा जाता है। जबकि मेघमा या लावा के भूपटल पर आकर ठंडा होने के कारण जो चट्टान बनती है उससे क्या जाता है, बहा या निस्रावी आग्नेय चट्टान कहा जाता है। और यहाँ देखिए अंतर्भेदी आग्नेय चट्टान के ठंडे होने से अपेक्षाकृत अधिक समय लगता है, इसलिए ये रवे बड़े आकार के होते हैं। बाहा आग्नेय चट्टान लावा के बहुत जल्दी ठंडे होने से बनती है, इसके साथ ही इस कारण इसमें रवे अत्यधिक होते हैं। और ग्रेनाइट अंतर्भेदी आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। बेसाल्ट बहा आग्नेय चट्टान, तो बेसाल्ट यहाँ पे जो है अंतर्भेदी ना होकर बहा है, ठीक है, और ग्रेनाइट अंतर्भेदी है। निम्न कथनों पर यहाँ पे विचार करना है। तो क्षारीय चट्टान में सिलिका की मात्रा अधिक होती है, बिल्कुल गलत है। और जो अम्लीय चट्टान में सिलिका की मात्रा कम होती है, ये भी गलत है। तो यहाँ पे हमारा डी नंबर का राइट आंसर होगा, ना तो एक ना तो दो। तो यहाँ देखिए अम्लीय चट्टान में सिलिका की मात्रा अधिक होती है और यहाँ पे क्या बोला गया था, सिलिका के देखिए जो उल्टा बोला गया यहाँ पे, क्षारीय चट्टान में सिलिका की मात्रा क्या होती है, अधिक यहाँ बोला गया, जबकि यहाँ पे कम होती है। और अम्लीय चट्टान में सिलिका की मात्रा कम होती है यानी कि अधिक होती है। तो देखिए यहाँ पे अम्लीय चट्टान में सिलिका की मात्रा अधिक होती है और चट्टानें अपेक्षाकृत हल्की, उदाहरण के लिए ग्रेनाइट होता है। और क्षारीय चट्टान में सिलिका की मात्रा कम होती है। तो वहाँ ऑप्शन उल्टा सीधा कर दिया गया, इसलिए वहाँ पे ऑप्शन हमारा जो है डी नंबर का राइट आंसर होगा। ठीक है, दोनों उलट पलट हो जाएंगे तो वो सही हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ पे निम्न शैलों को यहाँ पे मिलाना है, सूची वन को सूची टू से मिलाना है, तो इसका यहाँ पे राइट आंसर सी होगा। तो देख सकते हैं हम, देखिए जो आग्नेय चट्टान है, आग्नेय चट्टान क्या हो गई, बेसाल्ट हो गई। उसके बाद अगर देखें तो जो अवसादी चट्टान, अवसादी चट्टान को हम कोयला बोल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो कायंत्रित चट्टान है वो क्या है, संगमरमर है, क्योंकि कायंत्रित चट्टान तीसरे नंबर पर बनती है। और क्षारीय चट्टान की अगर बात करें तो यहाँ पे ये रॉयलाइट है। तो ये राइट आंसर हमारा क्या होगा, सी हो गया। या आप जोड़ी मिलाकर देख लीजिए। नेक्स्ट है यहाँ पे निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए सत्य कथन यहाँ पे बताना, तो ग्रेनाइट बेसाल्ट, ग्रेनाइट और बेसाल्ट किसके उदाहरण है, आग्नेय आग्नेय शैल के हैं। पर चूना पत्थर कोयला जो है कायंत्रित चट्टान के उदाहरण नहीं है। और किसके उदाहरण है, ये है अवसादी के। तो यहाँ पे इसका आंसर ये हो जाएगा। और संगमरमर क्वार्ट्ज किसके उदाहरण है, कायंत्रित के। तो ये दोनों ऑप्शन हमारे कैंसिल हो जाएंगे, दो और तीन, यानी कि पहला नंबर बस सही होगा। तो यहाँ पे केवल एक, यानी कि बी नंबर का हमारा राइट आंसर होगा। और आप ये देख भी सकते हैं आग्नेय चट्टान के अंतर्गत क्या क्या आता है, अवसादी चट्टान के अंतर्गत ये देखिए, और कायंत्रित चट्टान के अंतर्गत यहाँ पे आप देख सकते हैं। आग्नेय चट्टान के निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सत्य है यहाँ पे। तो देखिए आग्नेय चट्टान के संबंध में यहाँ उनमें जो है पूरा जीवाश्म बहुत कम होता है, तो बहुत कम तो होता नहीं यहाँ पे, मतलब यहाँ सत्य बोला गया है तो यहाँ ये गलत माना जाए क्योंकि होता ही नहीं उसमें। वे जल के लिए सरंध्र होती है, ये भी गलत है। वे क्रिस्टलीय तथा क्रिस्टलीय दोनों होती है, तो ये सही है, ठीक है। इनमें चट्टानों में सिलिका नहीं होती तो ये गलत, ठीक है। तो यहाँ पे सी नंबर का यहाँ पे सत्य है आग्नेय चट्टानों के संबंध में, ठीक है। तो यहाँ आप देख भी सकते हैं सामान्यतः मेगा मेगमा के जो मेगमा होता है तरल पदार्थ, उसके शीघ्र ठंडा होने पर छोटे क्रिस्टल यहाँ पे बनते हैं, जबकि अति शीघ्र ठंडा होने से प्राकृतिक कांच की उत्पत्ति यहाँ पे होती है और क्रिस्टल विहीन होते हैं। धरातल के भीतर मेगमा की विशाल मात्रा बहुत धीरे धीरे ठंडी होती है क्योंकि मेगमा को चारों ओर से घिरने वाली चट्टान ऊष्मा के निष्कासन में अवरोधक का कार्य भी करती है। निम्न में से कौन सी चट्टान जीवाश्म में नहीं पाई जाती? जीवाश्म कौन सी चट्टान में नहीं पाई जाती? आग्नेय चट्टान। और आग्नेय चट्टान का उदाहरण कौन सा है? ग्रेनाइट है। तो आप देख सकते हैं ग्रेनाइट और बेसाल्ट जो है आग्नेय चट्टान के उदाहरण है और इसमें जीवाश्म नहीं पाए जाते, जबकि दोनों कायंत्रित और जो अवसादी चट्टान उसमें जीवाश्म पाए जाते हैं। तो यहाँ देखिए जो कांग्लो कांग्लोमरेट जो बलुआ पत्थर है आदि अवसादी चट्टान, अवसादी चट्टान लंबे समय धरातल जो लंबे समय के अंतराल में परत दर परत बनती है, जिसमें जो है जीवाश्म की उपस्थिति देखने को मिलती है। निम्न में से कौन सा समूह से जो है कौन समूह से संबंधित नहीं है? तो यहाँ देखिए जो बालू का पत्थर है, जूना पत्थर है और सेल है, ये एक ही समूह है और ये नीस जो है अलग है। तो कैसे अलग है? देखिए बालू का पत्थर, चीका सेल, चूना पत्थर आदि जो है अवसादी चट्टान, जबकि नीस जो है बृहद मात्रा में वितरित प्रकार की एक चट्टान है जो कि आग्नेय और अवसादी चट्टान के प्रादेशिक कायंत्रिक प्रक्रिया से निर्मित होती है। और चूना पत्थर वस्तुतः है कैल्शियम कार्बोनेट C A C O three यहाँ देखने को मिलता है। इसमें सिलिका, एल्यूमिना और लोहा इत्यादि जो है आदि मतलब तत्व सम्मिलित रहते हैं। नेक्स्ट है, यहाँ देख सकते हैं, देखिए अवसादी शैलों के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो अवसादी शैलों के लिए यहाँ पे हम देख सकते हैं जो ये शैल, ये वे शैलें हैं जिनकी संरचना ताप और दाब पर निर्भर करती है, ये गलत है, ठीक है। ये शैलें क्रिस्टलीय होती है, ये भी गलत है क्योंकि आग्नेय चट्टान होती है। तो ये शैलें स्तरों में निक्षेपित होती है, स्तरों मतलब परतदार परत में निर्मित होती है, तो बिल्कुल ये सही है। और ये शैलें जल में नहीं, मतलब जल में नहीं निर्मित हो सकती, तो ये भी गलत है। तो यहाँ पे सी नंबर का राइट आंसर है अवसादी शैलों के संबंध में, तो आपका ध्यान देना यहाँ पे सी नंबर का, ठीक है। परतदार चट्टान अर्थात अवसादी चट्टान के विषय में दिए गए कथनों में से विचार करना है और यहाँ पे सही कथन को बताना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ जो है परतदार चट्टानें पृथ्वी की सतह पर जलीय तंत्र द्वारा निर्मित होती, बिल्कुल सही है। परतदार चट्टानों के लिए निर्माण में पूर्व विद्यमान चट्टानों का क्षरण निम्न सम्मिलित होता है, बिल्कुल सही। परतदार चट्टानों में जीवाश्म होते हैं, ये भी सही है। और परतदार चट्टानें जो होती है विशिष्ट रूप से परतों में पाई जाती है, बिल्कुल सही। तो एक दो तीन चार यानी कि डी नंबर का हमारा राइट आंसर होगा। अवसादी चट्टान के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। तो देखिए यहाँ पे इन पर जो है अपक्षय का प्रभाव जल्दी पड़ता है, बिल्कुल सही है। खनिज तेल अवसादी चट्टानों में पाया जाता है, बिल्कुल सही। तो यहाँ पे एक और दो दोनों सही है, यानी कि सी नंबर का हमारा राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन से जो कारक है अवसादी चट्टान के निर्माण में सहायक होते हैं या उत्तरदायी होते हैं? तो देखिए एक अपरदन भी होता है, ताप भी होता है और दाब भी होता है, यानी कि तीनों। ये देखिए डी नंबर का इसका राइट आंसर होगा। तीनों के कारण जो अवसादी चट्टान के निर्माण में वो भूमिका अपनी निभाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ देखिए आग्नेय चट्टान का जो है हिमनद, भूमिगत जल, नदियाँ, हवा, सागरीय तल आदि के द्वारा अपरदन होता रहता है, ठीक है। और इसके कारण अवसादी चट्टानें यहाँ पे निर्मित होती है। निम्न में से कौन सा या कौन सी जो अवसादी चट्टान यहाँ पर देखने को मिलती है? तो देखिए जो है लोएस अवसादी चट्टान देखने को मिलती है, ठीक है, और मोरेन भी अवसादी चट्टान, जबकि स्लेट यहाँ पे अवसादी चट्टान देखने को नहीं मिलती। तो यहाँ पे एक और दो यानी कि ए नंबर का हमारा राइट आंसर है। अब यहाँ देख सकते हैं, देखिए लोएस जो है गर्म एवं शुष्क प्रदेशों में वायु के द्वारा लोएस अवसादी चट्टान का निर्माण करती है। हिमोढ़ ग्लेशियर के अपरदन से हिमोढ़ या मोरेन जो है तो नामक अवसादी चट्टान बनती है, तो ये हम देख सकते हैं। और जबकि स्लेट जो है रूपांतरित या कायांतरित चट्टान का उदाहरण है। कायांतरित सेल के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है और सही कथन का यहाँ पर चुनाव करना है। तो देखिए आग्नेय और अवसादी सेल के विघटन और वियोजन से कायांतरित सेल का निर्माण होता है।
तो ऐसा आ, मतलब जो नहीं है, मतलब दोनों के नहीं, एक से भी, यानी कि आग्नेय चट्टान से भी यहाँ पे हो सकता है और अवसादी चट्टान से भी हो सकता है, तो ये यहाँ पे ये गलत माना जाएगा। कायांतरित सेल बनने के बाद भी मूल सेल के रंग में कोई परिवर्तन नहीं होता, तो ये गलत है क्योंकि परिवर्तन यहाँ पे हो जाता है। तो ना तो एक ना तो दो, दोनों यहाँ पे गलत है, तो इसलिए डी नंबर का हमारा राइट आंसर है। और यहाँ देखिए पहले में अगर देखें तो रूपांतरित या कायांतरित चट्टान के निर्माण में मूल चट्टान के रंग, स्वरूप और संगठन में अत्यधिक दबाव के कारण परिवर्तन हो जाता है। दूसरा जो था कायांतरित सेल निर्माण में अधिक ताप के कारण केवल रंग और स्वरूप बदलता है, किंतु उनका विघटन तथा वियोजन नहीं होता। हालांकि इन चट्टानों में स्थित खनिजों के गुणों में परिवर्तन हो जाता है, इसके साथ साथ चट्टानों की जो कठोरता है वो बढ़ जाती है। रूपांतरित चट्टान की उत्पत्ति चट्टानों से होती है, ठीक है, खालिस्तान चट्टानों से होती है। तो यहाँ देखिए जो रूपांतरित चट्टान है उनकी उत्पत्ति कैसे होती है, उनकी उत्पत्ति होती है आग्नेय तथा तलछटी दोनों से, मतलब ये दोनों से यहाँ पे इनकी उत्पत्ति होती है, तलछटी चट्टान से भी और आग्नेय से भी। तो सी नंबर का हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट जो है कायांतरित चट्टानों के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना और सही कथन बताना यहाँ पे। तो देखिए बलुआ पत्थर से क्वार्टजाइट का निर्माण तापीय रूपांतरण का उदाहरण बिल्कुल सही है। उसके बाद ताप एवं जल से आग्नेय जो अवसादी चट्टान उसका रूपांतरण नहीं होता, ये गलत है। कोयला से जो है ग्रेनाइट का बनना गत्यात्मक रूपांतरण का उदाहरण बिल्कुल सही। तो यहाँ पे एक और तीन हमारे सही है, यानी कि ये वाला सही है और तीन नंबर का सही है, यानी कि एक और तीन, तो सी नंबर का हमारे यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो देखिए कथन दो में जो है देखिए ताप एवं जल से आग्नेय जो अवसादी चट्टान उसका रूपांतरण हो सकता है, तो ये हमने देखे यहाँ पे। निम्न में से यहाँ विचार करना है और सही कथन आपको बताना है। तो देखिए ता दाब, आयतन एवं तापमान में परिवर्तन की प्रक्रिया के फलस्वरूप कायांतरित सेल का निर्माण यहाँ पे होता है, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। ऊष्मीय कायांतरण दो प्रकार से हो, होता है, संपर्क कायांतरण और प्रादेशिक कायांतरण, ये भी सही है। और प्रादेशिक कायांतरण में उच्च तापमान तथा दबाव या दोनों के कारण यह रूपांतरण होता है, ये भी बिल्कुल सही है, यानी कि तीनों हमारे यहाँ पे राइट ऑप्शन है, एक दो तीन, यानी डी नंबर का राइट आंसर है, ठीक है। यहाँ देखिए हम देख सकते हैं, यहाँ देखिए जो सूची वन है सूची टू से यहाँ पे मिलाना है, जो चट्टान के प्रकार दी है उसमें से हम देख सकते हैं किस प्रकार की प्रकृति में वो पाई जाती है। तो इसके लिए अगर बात करें यहाँ पे तो हम देख सकते हैं जो लेकोलिथ है, लेकोलिथ की अगर बात करें तो ये जो है छतरक के समान गुंबदाकार होती है। बेथोलिथ की अगर बात करें तो ये गुंबदाकार के रूप की होती है। उसके बाद हम देखें तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए जो फेकोलिथ है, फेकोलिथ है पर्वतों के स्वरूप अपनति और अभिनति के रूप में देखने को मिलती है, और लोपोलि लेपोलिथ जो है तस्तरी के आकार के देखने को मिलती है। तो इस हिसाब से अगर देखें तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर बी होगा, ठीक है। ए का दो, बी का एक और सी का चार और डी का तीन यहाँ देखने को मिलेगा। तो ये आप देख भी सकते हैं, देखिए देखिए लेकोलिथ है, ठीक है, ये बेथोलिथ है, अलग अलग प्रकार डाइक है, फ्लो है, सिल है, प्लूटन है, और ये देख सकते हैं वॉल्केनिक कॉन जो है मतलब ज्वालामुखी जो शंकु है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, और सभी के बारे में आप यहाँ पे इसके संबंध में पढ़ सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखने को मिलता है सिल के संबंध में। सिल के सम, मतलब यहाँ विचार करना है और सत्य कथन बताना है। सिल के समान लंबी एवं पतली परतों को डाइक कहते हैं, तो बिल्कुल सही है ये, ठीक है। और सिल समानता है ऊर्ध्वाधार होती है, तो ऊर्ध्वाधार का मतलब होता है खड़ी, ठीक है। जबकि यहाँ पे अगर देखें तो ये जो है पहला ऑप्शन बस सही है, दूसरा ऑप्शन यहाँ पे गलत है। तो हमारा ए नंबर का राइट मतलब जो केबल वन है वो यहाँ पर राइट आंसर है। और यहाँ देखिए जो सिल है प्राय क्षैतिज होती है, क्षैतिज का मतलब होता है लेफ्ट से राइट और ऊर्ध्वाधार का मतलब होता है टॉप टू बॉटम, यानी कि वर्टिकल होती है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन सही, एक ऑप्शन गलत है। कायंत्रित सेल और उनकी मूल सेलों के अनुसार निम्न को यहाँ पे मिलाना है। तो यहाँ पे देखिए जैसे बलुआ पत्थर की अगर बात करें तो बलुआ पत्थर क्या है, बलुआ पत्थर यहाँ पे संगमरमर, सॉरी यहाँ पे बलुआ पत्थर जो है, बलुआ पत्थर क्वार्टजाइट के रूप में देखने को मिलता है, मतलब जो मूल सेल के रूप में अगर देखें तो क्वार्टजाइट यहाँ देखने को मिलता है। उसके बाद करें तो चूना पत्थर के बाद यहाँ पे जो है संगमरमर इसका जो है मूल तत्व देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद क्ले की अगर बात करें तो क्ले यहाँ पे देखने को मिलता है स्लेट, और कोयला की बात करें तो ग्रेफाइट, ठीक है। तो ये जो है मूल तत्व के साथ इस प्रकार देख सकते हैं और इस हिसाब से देखें तो सी नंबर का हमारा राइट आंसर होगा। अच्छा, ये रॉक साइकिल भी आप देख सकते हैं किस प्रकार कौन सी चीज़ बनती है, इसको आप गूगल से सर्च करेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा। और ये टेबल में आप समझ सकते हैं कि ग्रेनाइट जो होती है यानी कि आग्नेय चट्टान के रूपांतरण से बनी सेलें जो है, अवसादी चट्टानों के रूपांतरण से बनी सेलें और रूपांतरित जो चट्टान उसके पुनः रूपांतरण से बनी सेलें आपको देखने को मिलेगी। तो ये कंप्लीट रूप से हमने चट्टानों के संबंध में यहाँ पे सारी चीज़ें देखें। आई होप सारी चीज़ें आपको क्लियर होगी। चट्टानों के संबंध में क्वेश्चन आपको जो पुराने ईयर के पूछे गए थे और कुछ क्वेश्चन आपको नए मॉडल क्वेश्चन के रूप में देखने को मिले, तो ये कंप्लीट हमारे यहाँ देखने को मिला। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। आप टेलीग्राम चैनल, हमारा जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है Sarkar study waves education, play store से आप डाउनलोड कर सकते हो। उसमें आपको विभिन्न प्रकार का मटेरियल देखने को मिलेगा कुछ ही समय के पश्चात सिक्वेंसली, है ना। चैनल में आपको ढूंढना पड़ता है पर उसमें एप्लीकेशन में जाओगे आप तो कंप्लीट रूप से आपको वो सिक्वेंस में वहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है।